हेलो एन नमस्ते सवेलाई आज असाई मुईले करेला र तील को मीठो अचार कसरी बनाउने बननी रेसिपी ले राएकिशु। यह अचार बनाउना तेती समाई पनी लागताई न र एसलाई सजीले सिधा आम्मिले बनाउना सक्षु। अब चार माहामी केखे हाचु। तीय हेरों। यह मैं ले करेला साथ से ग्राम ले एकिशु। तेस्ते गरी 200 ग्राम तेल। तेस्ते गरी 1.5 ग्राम विफाइन तेल। चार माँ जोटा रातो सुखा खुर्शानी। दू चममची ली फ्रेक्स। एक चममच कालो चुक। साथ अनुशार नून। एक चममच कस्मेरी लाल मिर्स। अली कती मेथी। अली कती हर्दी। पहिले करेला को टुपुर फेत काटने। तेस्त पशी 20 बाटा काटे रद्वी भाग गरने। अनि करेला कोई वित्री भागनी कालने। एसे गरी सबई करेला काटे रद्वी भागनी कालने। अब सबई वित्री भागनी काली सबई करेला लाए लाम लाम करेर काटने। करेला कोटी तो पन फालना को लागी हान मिली। एसलाइ केज अमेको लागी उमालनु करश। तेसले पानी हालने रहा माथी बाट थोरे नुन पनी हाले रहा एसलाइ हामी अब उमालश। एता करेला उम्ली दे गर्दा हामी तिल्लाइ रात हुंजेल भूर्श। तो भूटी शक्यों पचे एसलाइ एक सिंसे लाउन दिने। एता करेला उम्ली दे च एसलाइ पनी एक पटक चलाउं। तील्ल शेलाइ शक्यों च हामी एसलाइ पीशेर सुखा पेस्ट बनाउं च हूं। करेला उम्लेको पनी 10-12 मिनेट पही शक्यों। यो एत्तीको पागी सकेको च एसलाइ अब आमी भाडा बाटन निकालने र एसको पानी फ्यालने। अब आमी अचार बनाउने त्यारी गसूं। कड़ाई मद्देल तकाउने र तेल तादी शक्यों पची मेथी हालने। तेस्ते रात सुखा कुर्सानी पनी हालने अनि करेला हाले र एक सिंचलाउने। तेस्त पसी अर्दी हालने र हल्का रात उंजल सम्माव यह भूटने। एस्वरी भूटी सके पसी माथी वाटर सीली फेक्स हालने र फेरी चलाईर एक सिंचलाउने। एक तीको भूटी सके पसी अब तील को पेस्ट हालने र फेरी मिक्स गर दे भूटने। तेस्त पसी कस्मीली लाल मिर्स हालने। र स्वाद अनुसात मून हाले र चलाउन दे भूटने। कस्मीली लाल मिर्सले चाईं रंको साथ साते फ्लेवर पनी दिन्छा। तेसाहिली मैले यो अचार मा एसलाई हाले कोशू। अब यो लगबग भूट्टी सके कोश। एस माथी अब हामीले कालो चुक हालने। कालो चुक पाईये न बने हजुर अरले निब्बु कोर्ण साल्धा बनी हुँँच। चुकले चाई अचार लाई मिठो बनाउनको साथ साते लाम समय समभिक्रन दिन्न। चुक हाली चके पचे हामीले अचार लाई दुई मिनेर चति पकायर निकालने। अब आमरो पीरो करेला को अचार पनी तैयार भैशकियो। अब एसको स्वाद हजुर अरले खाना संग मज्जाली लिना सकनूंच। यो अचार लाई आमीले एयर टाइट बोतल वज्जार मा राखेर केई दिन का लागी खाना सक्छू। तर एक पटक खोली सके पची एसलाइब फ्रेज मा राखनू परछू। किरपा यार वीडियो एरी सके पची लाईक रा कमेट गणा नविर्शी दिनू अला। एदी पईलो पटक हेरी रणू वज्जा भने सब्सक्राइब रब बेल बटन थिस्ना नविर्शी दिनू अला। पीडियो एरी दिनू वज्गो मा देरे देरे दने बाद।